Hello and welcome back to Micro Bill Concepts. So, ये वीडियो है फार्मा इंडस्ट्री से रिलेटेड क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि आप और ज्यादा वीडियो बना फार्मा इंडस्ट्री से रिलेटेड. Okay, so ये एक question हो सकता है आपके interview में कि incidence क्या है और deviation क्या है तो हमें इसका difference जो है वो पता होना चाहिए दोनों के concept जो है वो पता होने चाहिए और ये बहुत ही जरूरी है क्योंकि दोनों भी जो है वो आपके product quality को affect करते हैं. Okay, तो इसके लिए वो गलतिया, कुछ events, accidents जो होते हैं हमसे वो हम avoid कर सके, इसके लिए हमें incidence और deviation फाइल करना पड़ता है, report करना पड़ता है. Okay, एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि जिसने गलती की है उसके लिए ये एक warning बन जाता है. Okay, कुछ-कुछ pharma industries में तो ये भी rule है कि आपका अगर same mistake पे तीन बार deviation हो जाए और आपका fourth time अगर deviation उसी mistake के वज़े से file हो रहा है तो आपको बहुत उपर तक report किया जाना, आपको report करना पड़ता है और आपको answer देना पड़ता है कि आप से बार-बार ये गलती क्यों हो र कि quality जो है वो अच्छी रखनी है, maintain रखनी है, consistent रखनी है, यानि कि जो quality है वो कुछ थोड़ी भी उपर नीचे नहीं होने चाहिए, तो इसके लिए हमें बहुत अच्छे से काम करना होता है, लेकिन कुछ-ना-कुछ गलतिया तो होती रहती है, तो उस समय हमें incidence याफर deviation भर या फिर जो professional है, बहुत सालों से काम कर रहे है, वो भी कभी-कभी confused हो जाते है कि बाबा भी ये गलती हुई है, तो इस पे हमें incidence भरना है या इस पे हमें deviation भरना है, तो ये हम यहाँ पे आज clear कर लेंगे, तो simple सी बात है, deviation पक्का दिमाग में ये बिठा लो, कि deviation जो है, वो आपके written procedure के उपर अगर कुछ गलती होती है, written procedure के उपर से, यानि कि हम अभी एक SOP है, कि autoclave कैसे चलाना है, लेकिन आप अगर autoclave, SOP में जो procedure दिया है, उसके मताबिक नहीं चला रहे हो, उसका अगर आप logbook में entry नहीं कर रहे हो time to time, आपका 2-3 entry जो है, miss हो गया, आपने, आप तो, अभी microbiology के lab में तो हमें रोज autoclave करना पड़ता है, लेकिन आप से 2-3 गलतिया हो गई, आपकी entry मिस हो गई, तो आपको यहाँ पर deviation बरना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि हमारी procedure में है, हमारी SOP में है, कि आपने इस समय पर autoclave अगर on कि गया है, तो आपको log book में उसकी entry करवानी है, सही है, तो समझ लीजे, when someone works against any written procedure, which is QA authorized and are regularly implemented to meet quality needs, okay, quality हमें maintain करने के लिए हम क्या करते है, SOP होता है, या फिर कुछ schedule होते है हमारे pharma industry में, जैसे कि अभी microbiology के lab में हम every 15 days, हम जो GPT के लिए bacterial stocks, याने slant जो होते हैं, जो हम preserve करके रखते हैं, fortnightly हम उसे subculture करते हैं, fortnightly याने 15 दिन के बाद हमें हर बार culture जो है, subculture करना पड़ता है, ताके हमारा culture अच्छा रहे, fresh रहे, सही है, और हम वो आगे GPT के लिए use कर सके, लेकिन अगर आपने subculture नहीं क जो करना था, आपका 30 days बात हो गया, आपका एक बीच का subculture miss हो गया, तो क्या होगा, शायद आपका जो पहला slant है, उसके nutrients अगर खतम हो चुके होंगे, तो आपका culture मर भी चुका होगा, सही है, तो ये क्या है, आपका GPT पे hamper करेगा, GPT इसके बाद आपका test पे भी इसका असर दिखेगा, तो आपका quality में ये जा रहा है, आपके product के quality में, quality control में हमें लगता है, microbiology के lab में GPT लगाना पड़ता है, तो यहाँ पे जो quality control में ये mistake आई है, सही है, schedule था 15 days बात, subculture करने का वो हुआ नहीं, तो ये क्या हो गया, deviation, जो करना था, उससे आप deviate हो गया, मत फिर किसी reason के वजह से हो, यानि कि आप 15 दिन चुट्टी पे थे, आपका ये काम था और आप किसी को बताना भूल गया, ये भी reason हो सकता है, तो ये क्या हुआ, आपका जो रास्ता आपको दिया गया था, जिसके उपर आपको चलना था, आप उदर से बुढ गया, आप deviate हो होके आया है, ऐसा जो भी काम है, वो अगर आप नहीं करते हो time पे, तो आपका deviation आता है, अभी deviation दो type के होते हैं, एक planned deviation, एक unplanned deviation, यानि के planned deviation में क्या आता है, कि एक procedure था, जो plan किया है, कि बबा, हर Saturday ये procedure करना है, लेकिन आप से नहीं हुआ, for example, हफते में एक बार calibration करना था, weighing balance का, समझो वो Saturday है, या फिर समझो Monday है, तो आप से miss हो गया, आपने calibration नहीं किया, आपका miss हो गया, तो ये क्या हुआ, as per schedule आपने काम नहीं किया, तो कि ये बन गया आपका deviation, या फिर हम 15 minute के लिए UV lamp on करते हैं, LF use करने से पहले disinfection के लिए, आप से वो 15 minute के वज़े आपने 5 minute ही कर लिया, तो ये हो गया आपका deviation, okay, unplanned deviation क्या होता है, कि अभी autoclave में कुछ fault आ गया, autoclave चल नहीं रहा, तो ये हो गया, failure of your utility, failure of your equipment, तो ये तो आपके वज़े से नहीं हुआ है, लेकिन ये accidentally हो गया, unplanned deviation इसे बोलते हैं, okay, कुछ तो system है, जो चल नहीं रही है, तो आप आपका काम रुख गया, आज आपका media sterilized नहीं हो पाया, तो आपका काम तो रुख गया, तो ये हो गया, unplanned deviation, okay, so failure of procedure, material or utility, it is considered as change in our written procedure, okay, written procedure में था कि बाबा रोज autoclave करना है, और उसके बाद हमें media use करना है, testing के लिए, लेकिन अभी ये हुआ नहीं क्योंकि autoclave चल नहीं रह तो ये क्या हो गया, unplanned deviation, okay, so अभी इसमें types है, क्या है, critical, critical में क्या है, आपसे, SOP में जो बोला था, आपसे नहीं हो पाया, follow, ये हो गया critical, SOP standard operating procedure is must, हर जगह पे, किसी भी काम के लिए हमें pharma में, not just pharma, food industry हो, cosmetic industry हो, dairy industry हो, हम SOP के मुताबिक चलते हैं, क्यूँ, क्योंकि that is good manufacturing practices में आता है, हमारा quality maintain होता है, सही है, और आपने वही नहीं किया, या फिर आपसे, दो batches आपने manufacture कर ली, लेकिन आपने details, एक दूसरे के उपर लगा दिये, यानि कि आपना, आपका जो details था, वो आपने गलत चिपका दिया, batch के उपर, तो क्या हो गया, सामने आपने वाले को तो पता नहीं है, वो तो यही बुलेगा कि हाँ, इसके अंदर यही material है, क्योंकि लेबल पर यह लिखा है, लेकिन अंदर कुछ और ही है, तो यह क्या हो गया, critical mistake है, तो critical deviation आगया, दूसरा है, major, अभी major में एक example यहाँ पर है, यो कि यह है, line clearance, not taken from QA, अभ करनी है, उसके बाद इसको revise करना पड़ सकता है, तो आपको फिर से SOP बनाना है, revise करना है, कुछ mistakes हुए है, तो वो mistakes गलतिया उसको निकाल के, आपको फिर से print out लेना है, और आपको QA से authorize करना है, QA person का वहाँ पर sign होना बहुत ज़रूरी है, QA person उसको review करता है, QA में भी उसकी entry बनती है, कि बाबा, ये SOP जो है, ये फिर से revise हो गया, okay, तो हर एक चीज की QA के पास भी entry होती है, और आपने अगर revise कर ले, लेकिन आपने QA से वो review नहीं करवाई, तो आपका ये हो गया major deviation, okay, then comes minor, अभी छोटे-छोटे भी problems होते हैं, जैसे कि raw material आपको testing के लिए लाना था, तो आपने बोल दिया, raw material department में कि बाबा, QA में भीज दो, testing के लिए, तो उनोंने क्या क्या, मिल गया, एक container उसमें भर दिया, लेकिन देखाने की container अच्छा है कि ने, damage container था, तो हो सकता है, वहाँ से भी contamination आ जाए, सही है, तो ये हो गया minor division, क्योंकि sampling container जो था, वह damaged था, ओके, तो deviation तर देख लिए, अभी देखते, incidence क्या होता है, incidence बहुत easy है, आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने just two lines दी है, क्योंकि actually बहुत easy है incidence, आपको याद रखने में, तो concept incidence का ऐसा है कि कोई भी event, जो आपके product quality को affect करे, या ना भी करे, ओके, उसे हम incidence बोलते है एक event, आपसे मतलब कुछ तो गलती होगे, for example, आप बहुत जल्दी में है, आपका time management कुछ गलत हो गया, तो आपने क्या क्या, जो testing room होता है, हमारा MLT, या फिर microbiology, testing room जो होता है, वहाँ पर हमें गावनिंग करके अंदर जाना होता है, सही है, ताके हम contamination को कम कर सके, तो आप आप जल्दी में अपने अच्छे से, मतलब पूरा गावनिंग नहीं किया, गावनिंग का जो procedure है, वो फॉलन नहीं किया, या फिर आप खा रहे हैं, पैकेजिंग एरिया में, जहाँ पे product बन रहा है, पैकेज हो रहा है, वहाँ पे आप खा रहे हैं, तो कुछ गिर गया, या फिर आपके product में, आपके powder में, पैकिंग के समय वो interfere कर सकता है, या फिर आपका कुछ तो chemical है, आप काम कर रहे हैं, lab में और आपसे वो spill हो गया, आप testing कर रहे हैं और आपसे spill हो गया, तो आपके results पे वो affect करेगा, नहीं भी कर सकता, depend करता है, and mixing of two batches, यह examples हैं, जो मैंन नहीं होगा, उसके हिसाब से हम incidence भरते हैं, कभी कई बार ये भी हो जाए, कि आपसे कुछ गलती हो जाए, लेकिन किसी को दिखाई भी ना दे, तो आप बच भी सकते हैं, now that depends, so incidence is, यह अभी यह जो गलतिया है, यह कही भी SOP में लिखी नहीं है, या फिर इस पे QA का control नही है, इसलिए यह deviation में नहीं जाता है, यह incidence में जाता है, कि एक हाथसा हो गया, okay, तो यह भी हम report करते हैं, अगर product quality पे इसका असर होने वाला है, तो यह ज़रूरी effect, ज़रूरी है कि आप इसे file करें, okay, तो यह था difference between incidence and deviation, तो I hope आपको यह concept clear है अभी, so मेरे वीडियो को ज़र को subscribe करना ना भूले, and साथ ही, जो bell icon है, उसे भी click कर दे, ताकि जब भी मैं ऐसे videos upload करूँ, तो आपको notification मिल जाए, thank you so much.